1200 किलो का पत्थर उठाने वाले अपने जीवन में एक भी फाइट नहीं हारे। ऐसे थे गामा पहलवान। अमरित सर में जन्मे गामा पहलवान को बचपन से ही कुष्टी का शौक था। हमेशा अपनी उम्र से बड़े लोगों से ही लड़ा करते थे। रोज की 5000 उठक बैठक, 3000 दंड, 100 रोटियां, 500 ग्राम घी और 40 पहलवानों से एक साथ लड़ते थे। ऐसा बना लिया था इन्होंने खुद को कि उन्होंने भारत में सब को हरा दिया। फिर उन्होंने सोचा कोई बचा नहीं है। विदेश चलते हैं लेकिन वहाँ पर इनकी मेरे को हराएगा, मैं मेरी सारी प्रॉपर्टी उसको दे दूँगा। फिर सब बड़े-बड़े फाइटर इनसे लड़ाई करने आए तो उन्होंने सब को हरा दिया। फिर इनको वर्ल्ड हैवी बेट चैंपियन्शिप में पार्टिसिपेट करने का मौका मिल गया। वो इतने बड़े पहलवान को भी जीवन के अंत में पैसों की तंगी का सामना करना पड़ा और एक बीमारी के चलते इनकी मृत्यू हो गई।